नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती SANSKRITI IAS प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज जिस मुद्दे पर हम चर्चा करने वाले हैं वह बेहद दिलचस्प मुद्दा है और भारतीय राजनीति के लिए, देश की राजनीतिक स्थिरता के लिए बहुत लाजमी होने वाला है। चर्चा यह की जा रही है, आप यह कह सकते हैं राजनीतिक गलियारों में यह बात शुरू हो गई है कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने पद से हटाए जाने वाले हैं, क्योंकि कहा जा रहा है बीजेपी की जो पेरेंट्स ऑर्गेनाइजेशन है आरएसएस, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, वह नरेंद्र मोदी और अमित शाह की जोड़ी से खुश नहीं है और 2024 लोकसभा चुनाव में जो भारतीय जनता पार्टी ने प्रदर्शन किया है उसका ठिकरा भी, उस हार का, या कह सकते हैं कि पूर्ण बहुमत नहीं आया है, तो उसका ठिकरा भी जो है वह नरेंद्र मोदी और अमित शाह के सिर भी फोड़ा जा रहा है आरएसएस के द्वारा। अब खुलकर के बातें सामने आ गई है, चूंकि आरएसएस के जो सर संचालक हैं मोहन भागवत जी अभी के, वह खुलकर के नागपुर के एक प्रोग्राम में बहुत सारी बातें जो है बीजेपी को सुना दी और खास करके इशारों इशारों में नरेंद्र मोदी साहब को कहते हुए नजर आ रहे हैं। तो मामला ये हो गया है कि क्या सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, क्या नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत जी में कुछ जो है मनमुटाव के बातें देखने को आई है, और वो तमाम वजह आज मैं इस लेक्चर में आपके साथ साझा करने वाला हूं, जिससे यह देखने को आपको मिलेगा कि संभव है आने वाले कुछ वक्त में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री के पद से हटाए जाने वाले हैं। तो इस लेक्चर को बहुत ही गौर से समझिए, इसमें मैं आरएसएस का आपको इतिहास भी बताऊंगा। वे बहुत सारे लोग जो हमारे व्यूअर्स हैं आरएसएस के विषय में नहीं जानते हैं, तो आज हम आरएसएस की चर्चा करेंगे और यह समझने की कोशिश करेंगे कि क्या आरएसएस के पास इतनी शक्ति है कि किसी प्रधानमंत्री को वह पद से हटा दे। तो यह भी समझने की कोशिश करेंगे और विस्तार से इन सब चीजों पर हम चर्चा करने वाले हैं। धैर्य बना करके कुछ देर जो है आप बने रहिए हमारे साथ। देखिए, सबसे पहले जो मैंने बातें कही कि देश भर में यह चर्चा शुरू हो गया है कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब प्रधानमंत्री नहीं रहेंगे। इस बात को देखिए, यहां पर जो है ये चीजें आरएसएस के द्वारा ही खुलकर के सामने आ रहा है। आरएसएस के दिग्गज लीडर, सीनियर लीडर जो है वह अहंकारी सीधे तौर पर कहते हुए नजर आ रहे हैं, बिना नाम लिए हुए कह रहे हैं। सभी अखबार में देखेंगे, senior RSS leader attacks BJP on Lok Sabha election result. देखिए यहां भी आपको देखने को मिला, हर जगह आपको देखने को मिलेगा, चाहे वो इंद्रेश कुमार हैं, आरएसएस के लीडर हैं, या फिर मैंने सर संचालक मोहन भागवत जी का नाम लिया, ये भी। तो अब चलते हैं जरा हम विस्तार से चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। 2024 का जो लोकसभा चुनाव हुआ वह बीजेपी जैसा चाह रही थी उस तरह का नहीं हुआ, क्योंकि बीजेपी ने कहा था कि अब की बार 400 पार, लेकिन ये चीजें जो है आरएसएस के द्वारा कहा गया कि ये बातें जो है सिर्फ आप सोशल मीडिया के जरिए कहते रह गए, जमीन पर नहीं उतरे। हार की कई वजह बताए गए हैं। जो मुख्य पत्र है आरएसएस का ऑर्गेनाइजर, उसमें कई वजह बताई गई है। उसमें कहा गया है कि जो बीजेपी के सांसद रहे वह इतने बिजी रहे कि अपने लोगों से वह मिल भी नहीं पाते थे। तो कई तरह की नाराजगी, बाकी दलों से जो लोग आए उन्हें शामिल किया गया बीजेपी में और उन्हें टिकट दिया गया, जिसका आरएसएस लगातार जो है विरोध करती रही। बावजूद भी कहा गया कि नरेंद्र मोदी और अमित शाह, साथ ही जेपी नड्डा का भी नाम शामिल किया गया कि ये सब इस बात को नहीं सुनने को तैयार हुए और मामला जो है वह खराब होता गया। यहाँ पर जेपी नड्डा जी को आप देख रहे हैं, जेपी नड्डा जो है अभी भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, लेकिन इनका टर्म अब समाप्त होने वाला है और ये मान के चलिए कि अगला टर्म इनको नहीं मिलने वाला है, क्योंकि इस बात का हिंट यह दे भी दिया गया है। पार्टी की जो जिम्मेदारी है वह तो अभी फिलहाल है, लेकिन इन्हें सरकार में शामिल कर लिया गया है और ये जो है अब देश के स्वास्थ्य मंत्री बनाए गए हैं। ये बात आप जानते हैं, इन्होंने शपथ भी ले लिया था 9 जून को। ये चीज हम लोगों के समक्ष है, यानी कि अब जो बीजेपी का यहाँ पर प्रेसिडेंट का इलेक्शन होने वाला है उसमें शायद आप कंफर्म मान के चलिए कि जेपी नड्डा चेहरा नहीं रहने वाले, हटने वाले हैं। और यहाँ पर फिर से एक बार कयास लगाई जा रही है कि आरएसएस उस व्यक्ति को अब बीजेपी के लिए, बीजेपी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष होने वाले हैं उसका नाम आगे करेगी जो आरएसएस के विचार से अधिक जुड़े हुए हैं। जेपी नड्डा क्यों यहाँ पर कटघरे में आ गए और आरएसएस के दिग्गज नेताओं के जो है निशाने पर आ गए? दरअसल जब लोकसभा का चुनाव चल रहा था, चार फेज का इलेक्शन हो चुका था। आपको याद होगा, यदि आप पूरी तरह से चुनाव पर नजर रखने वाले व्यक्ति में से रहे हैं तो जब चार चरण का मतदान हो चुका था, देखा क्या गया कि वोटिंग परसेंटेज लगातार गिरता जा रहा है। उसको लेकर के कई इंटरव्यूज वगैरह बहुत सारे लीडर से मीडिया वालों ने लिया, इनसे भी एक इंटरव्यू लिया गया था। उस इंटरव्यू में बहुत सारी बातें इनसे पूछी गई थी कि आरएसएस जो है, अटल बिहारी वाजपेयी की जो सरकार हुआ करती थी उसमें उनका कितना योगदान है था, और आप की जो अभी सरकार है, मतलब मोदी जी की सरकार जो है उसमें कितना योगदान है, आरएसएस बीजेपी को आज कितना मदद कर रही है, ये सब बातें इनसे पूछा गया था। इन्होंने उसमें कुछ ऐसी बातें कह दी जो संघ के कार्यकर्ता को नागवार गुजरा, बीजेपी के कार्यकर्ता भी इससे खुश नहीं नजर आए। इन्होंने कहा कि देखिए, अब वो बीते दिन की बात हो गई जब हमें आरएसएस की जरूरत हुआ करता था। अब बीजेपी, यानी कि हम, इन्होंने कहा कि बीजेपी इतनी खुद सक्षम है कि वह अपना काम देख सकती है। आज के दौर में आरएसएस की जरूरत बीजेपी को नहीं है। यहां देखिए लिखा भी है, BJP capable of running itself now, JP Nadda. अब ये बात जो है निश्चित तौर पर परेशानी का कारण बना कि इन्होंने ये कहा कि देखिए वाजपेयी जी के जो सरकार हुआ करती थी वो दौर अलग था, उसमें कमजोर बीजेपी हुआ करती थी, इसीलिए जरूरत पड़ा था आरएसएस का। लेकिन अब हमें आरएसएस की जरूरत नहीं है, हम बहुत मजबूत हैं, हमारे कार्यकर्ता जो है देश भर के कोने-कोने में फैला हुआ है। इसके बाद क्या होता है, जो अगले चरण का और जितना मतदान आप देखेंगे वोटिंग परसेंटेज गिरता है। चूंकि आरएसएस हमेशा ही हर चुनाव में ही आप कह सकते हैं एक तरह से एक मैदान तैयार करती है बीजेपी के लिए, और कहीं ना कहीं उस मैदान पर जो है बैटिंग कर रही होती है बीजेपी और उसके लीडर। लेकिन 2024 के इलेक्शन में जो आरएसएस के कार्यकर्ता रहे वह कहीं ना कहीं दूर नजर आए, कहीं दिखा ही नहीं। आरएसएस के लीडर जो है छोटी-छोटी टुकड़ियों में सभा किया करते और लोगों को प्रेरित करते कि आप वोटिंग देने के लिए जाइए, लेकिन इस बार ये चीज नहीं दिखने को मिला और इसका नुकसान ये हुआ कि वोटिंग परसेंटेज तो गिरा ही, और वोटिंग परसेंटेज खास करके उन्हीं लोगों का गिरा जो कि आप जान लीजिए बीजेपी के समर्थक थे। तो बीजेपी के समर्थक इस बार घर से निकले ही नहीं और खास करके जो आरएसएस से जुड़े हुए थे उन्होंने वोटिंग देना या वोट देने के लिए लोगों को जागरूक करना जरूरी नहीं समझा। पहले आरएसएस कोशिश करती थी कि हर व्यक्ति जो कि कट्टर समर्थक हो आरएसएस का या बीजेपी का, वह निश्चित तौर पर वोट डालने जाए, उसका वोट जो है वो बर्बाद ना हो, ये कोशिश किया जाता था। इस बार ये चीज देखने को नहीं मिला। कई ऐसे आरएसएस के लीडर ने कहा कि जब अब जो है बीजेपी को हमारी जरूरत नहीं है तो जा करके वही घर घर प्रचार करे, वही पोस्टर लगाए, फिर हमारी क्या जरूरत है, और ये काम बीजेपी का है, हम ये काम नहीं करने वाले हैं। और कई बार इनके तरफ से, लीडर की तरफ से कहा कि जो आरएसएस है वो हमारे लिए केवल अब मार्गदर्शक की तरह है, सुझाव देने के लिए है। इससे विद्यार्थी परिषद भी खपा हुआ था इलेक्शन के दौरान, यदि आपको ध्यान होगा, यानी कि आप कह सकते हैं कि आरएसएस से जुड़ी हुई जो छात्र राजनीति करने वाली संगठन रही है एवीपी विद्यार्थी परिषद, उसके कार्यकर्ता भी नुकसान हुए और बीजेपी को इसका भी कहीं ना कहीं खामियाजा भुगतना पड़ा। ये सब चीज दिखता है इलेक्शन में। देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको शुरुआत से दिखाऊंगा कि किस तरह से जनसंघ एक समय हुआ करता था, मैं आऊंगा उस पर बात करूंगा कि बीजेपी का प्रदर्शन कैसा रहा है विभिन्न चुनावों में, और फिर हम 2024 के इलेक्शन पर चलेंगे। ये ग्राफ आप देख रहे हैं कितने सीट जीती है बीजेपी, ये दिखाएगा, उसके बाद आपको ये दिखाएगा कि कहां-कहां कितने सीटों पर वो लड़ रही थी। अब यहां पर देखिए, इस बार पिछले दो बार की बस हम तुलना करके देखते हैं। दो बार की अगर तुलना मैं आपको करके बताऊं तो 2014, चूंकि 2014 इसीलिए कि नरेंद्र मोदी साहब के चेहरे पर यह चुनाव लड़ा था गया था, और 2019 में भी इनके चेहरे पर चुनाव लड़ा गया, 2024 में भी इन्हीं के चेहरे पर चुनाव लड़ा गया। तो 2014 में पार्टी को दो सौ बिरासी सीट आया था, यानी कि 272 का जो जादुई आंकड़ा है, आप जानते हैं 543 लोकसभा क्षेत्र है जिसमें दो का ये जादुई आंकड़ा किसी भी पार्टी को या गठबंधन को पार करना होता है तभी उसकी सरकार बनेगी। तो यहाँ पर अकेले देखिए बीजेपी जो है दो सौ बिरासी सीट जीत गई थी 2014 में, इसीलिए पूर्ण बहुमत आया तो कठिन निर्णय जो है करने के लिए बीजेपी और मोदी जी समर्थ थे। उसके बाद 2019 में ये जनाधार और बढ़ता है और 303 सीट तक जो है बीजेपी पहुंच जाती है, तो और कठिन फैसले लिए गए, कड़े फैसले लिए गए। लेकिन 2024 में यह स्थिति देखने को नहीं मिलता है। 2024 की स्थिति समझने के लिए हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के वेबसाइट पे चलते हैं, क्योंकि यहां पर हमें पूरी जानकारी मिल जाएगी। चलिए यहां पर देखते हैं जनरल इलेक्शन रिजल्ट 2024। चलिए आते हैं। आ, दो तीन राज्यों में विधानसभा का चुनाव हुआ था, लेकिन हमारे लिए लोकसभा का चुनाव महत्वपूर्ण है, तो हम उस पर ही नजर डालेंगे। देखिए ये जो रिजल्ट आया है 543 यहाँ आपको दिख रहा होगा। हम बीजेपी की सीट देख लेते हैं। देखिए बीजेपी को 240 केवल सीट मिला। मैंने बताया कि आपको किस तरह से 2014 में दो सौ बिरासी सीट आया था और 2019 का जो लोकसभा हुआ था, 17वीं लोकसभा, उसमें 303 सीट बीजेपी को आया था और यहाँ पर बहुत अधिक नुकसान देखने को बीजेपी को मिला। जबकि नारा क्या था, अब की बार 400 पार। और यहाँ पर स्थिति ये हो गया कि बीजेपी अकेले पूर्ण बहुमत भी नहीं प्राप्त कर सकी, 272 का आंकड़ा भी नहीं छू सकी और उससे कहीं न कहीं बहुत दूर रह गई। इसके अलावा एक और चीज यहाँ पर देखिए, 240 जो है वह बीजेपी को आया, ठीक है, और कांग्रेस को 99 सीट आ गया थी। ये बड़ा जो है यहाँ पर बीजेपी के लिए अच्छी खबर नहीं रही। चलिए एक चीज और देखते हैं, स्टेट वाइज देखने की कोशिश करते हैं और स्टेट वाइज जो है उत्तर प्रदेश हम समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश जो है कहते हैं कि अगर आपको दिल्ली की सत्ता तक पहुंचना है तो बिहार और उत्तर प्रदेश आपके पास होना चाहिए। बिहार तो फिर भी इनके लिए ठीक रहा, 40 लोकसभा सीट जो बिहार में है उसमें से 30 जो है एनडीए को आया, 12 बीजेपी ने जीता, 12 जदयू ने जीता और 5 100% स्ट्राइक रेट के साथ चिराग पासवान की पार्टी जो है वह जीत के आए और हम यानी कि जीतन राम मांझी जो है वह एक सीट लेकर आए, तो 30 वहां से मिल गया 40 में। लेकिन यहां पर सबसे ज्यादा इनको नुकसान हुआ उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश के 80 सीट में से बीजेपी को केवल 33 सीट ही आता है, तो यहां पर इनको सबसे नुकसान हुआ सबसे बड़ा। और एसपी समाजवादी पार्टी जो है 37 सीट लेकर के आई, कांग्रेस 6, आरएलडी 2 और बाकी और है। तो ये अगर मिला दें आप, चूंकि ये इनका गठबंधन था समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का, तो ये अकेले ये दोनों जो है गठबंधन में 43 सीट तक पहुंच जाते हैं। तो बहुत बड़ा नुकसान यहाँ पर जो है बीजेपी को झेलना पड़ा, ठीक है। तो ये चीजें जो है इनको कहीं न कहीं पूर्ण बहुमत से दूर करता हुआ नजर आया। उत्तर प्रदेश को लेकर के कहा गया कि आरएसएस टिकट बंटवारे को लेकर के नाराज थी। तकरीबन 22 एमपीज के जो टिकट दिए गए थे उससे आरएसएस नाराज रही कि आप जो है गलत लोगों को टिकट दे रहे हैं, ऐसे लोगों को टिकट दे रहे हैं जो कि बाहर से आ रहे हैं। लेकिन फिर भी नहीं ध्यान दिया गया, बाहरी लीडर को शामिल किया गया पार्टी में और टिकट दिया गया। तो इस चीज को लेकर के भी अब जो है चर्चा चल पड़ा है। अब जरा देखते हैं सबसे अहम चीज, उत्तर प्रदेश का मैंने बात किया कि 33 सीट तक ही सिमटती हुई बीजेपी नजर आई। उसमें भी सबसे अहम होता है पूर्वांचल का हिस्सा। पूर्वांचल में बीजेपी को करारी हार का सामना करना पड़ा, जबकि पूर्वांचल वाराणसी का सीट देखेंगे और वाराणसी के इर्द गिर्द का सभी जगह, तो वहां पर प्रधानमंत्री मोदी का प्रभाव होना लाजमी हो जाता है, क्योंकि वो खुद भी वाराणसी से चुनकर के ही आते हैं, रहने वाले हैं गुजरात के, लेकिन वो प्रधानमंत्री गिने जाएंगे उत्तर प्रदेश के तरफ से ही। अब यहाँ पर समझ लीजिए पूर्वांचल में तीन मंडल की अगर मैं बात करूं, एक वाराणसी की, दूसरा मैं मिर्जापुर मंडल की बात करूं और तीसरा मैं आजमगढ़ मंडल की बात करूं, तो इस तीन मंडल में मिला करके कुल 12 लोकसभा क्षेत्र हैं, सीट है। उसमें से केवल तीन ही बीजेपी जीती, उसके अलावा नौ वह हार गई। तीन सीट में एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सीट वाराणसी खुद का था, एक मिर्जापुर और दूसरा हो गया और तीसरा एक भदोही का हो गया। अब यहाँ पर समझिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो वाराणसी सीट से जीतते हैं केवल डेढ़ लाख के आसपास के वोट से जीतते हैं। थोड़ा बहुत भी इधर उधर खिसक जाता मामला तो संभव था प्रधानमंत्री खुद ही चुनाव हार जाते। और राहुल गांधी हाल ही में अमेठी में एक रैली में ये बात कहते हुए भी नजर आए कि यदि मेरी बहन प्रियंका गांधी वाराणसी से चुनाव लड़ती, जो कि हम लगातार कह रहे थे वो लड़ी नहीं, तो मोदी जी कम से कम दो से तीन लाख वोट से हार जाते। ये संभव हो सकता था। यही बात यहाँ पर आरएसएस बताने की कोशिश करती हुई नजर आ रही है। चलिए यहाँ पर देखिए आजमगढ़ मंडल की स्थिति अगर देखेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि 2019 में बलिया जो है, बलिया सीट पर जीत गई थी बीजेपी, लेकिन इस बार जो है आजमगढ़ मंडल में सभी सीट हारी है बीजेपी, चाहे वो लालगंज हो जाए, चाहे वो आजमगढ़ हो जाए, चाहे वो घोसी हो जाए, चाहे वो बलिया हो, चारों सीट पे बीजेपी को भारी नुकसान यहाँ पर देखने को मिला। अगर आप वाराणसी मंडल में देखते हैं तो वाराणसी मंडल में अगर आप 2019 की स्थिति में आपको दिखाऊं तो वाराणसी सीट जीतती है, मछली शहर का जो सीट है वह भी बीजेपी के हिस्से में आया था, चंदौली भी बीजेपी के हिस्से में आया था और गाजीपुर और जौनपुर ये दो जगह जो है बीजेपी हारी थी। तो इस बार उम्मीद था कि शायद बेहतर करे, लेकिन इस बार क्या हुआ, वाराणसी सीट तो बीजेपी जीतती है लेकिन केवल डेढ़ लाख वोट का मार्जिन प्राइम मिनिस्टर का होता है। प्राइम मिनिस्टर खुद यहाँ पर कैंडिडेट थे, शायद इसीलिए जीत गए। अगर कोई दूसरा व्यक्ति होता बीजेपी की तरफ से तो ये सीट भी कंफर्म था बीजेपी का हारना, ठीक है। इसके अलावा मछली शहर जो 2019 में जीता गया था बीजेपी के द्वारा, 2024 में हार गई बीजेपी। चंदौली जो जीता गया था वह भी हारती हुई नजर आई। और एक बार और समझिए कि गाजीपुर और जौनपुर में जो ये था कि कम से कम यहाँ अच्छा काम हो सकता है, लेकिन यहाँ पर भी दोनों सीट हारती हुई नजर आई। जौनपुर सीट को लेकर के मैं बात करना चाहूंगा, जौनपुर सीट को लेकर के टिकट का बहुत ज्यादा यहाँ पर अरंगा था, क्योंकि आईएएस अभिषेक सिंह जो कि आप जानते हैं आईएएस ऑफिसर थे, उन्होंने रिजाइन दे दिया था।
लोकसभा चुनाव से ठीक पहले रेजिग्नेशन उनका ले भी लिया गया था, फिल्मों में गए, बाद में पॉलिटिक्स में आना चाहते थे, जौनपुर के रहने वाले थे और ये कयास लगाया जा रहा था कि बीजेपी से उनको टिकट मिल जाएगा, लेकिन अंत समय में ऐसा नहीं हुआ और वहां से बीजेपी हार भी गई। तो यह भी एक यहां पर कारण बताया गया। मिर्जापुर मंडल की अगर स्थिति देखें तो यहाँ पर मिर्जापुर सीट जो है वह जीतती हुई नजर आई। 2019 में भी बीजेपी यहां से जीती थी। इसके अलावा रॉबर्ट्सगंज जो है बीजेपी हार गई, जबकि 2019 में ये सीट जीती थी। बीजेपी का यह मजबूत किला है, लेकिन फिर भी यहां पर बीजेपी हारती हुई नजर आई। भदोही जीती है, 2019 में भी भदोही जीती थी। तो मिर्जापुर मंडल एक ऐसा जगह बताया गया जहां पर बीजेपी नहीं हारनी चाहिए थी, लेकिन हारी। यहां पर वाराणसी मंडल का भी यही हाल था, लेकिन यहां पर बीजेपी हारी। कुल मिलाकर के प्राइम मिनिस्टर के इर्द गिर्द के जो लोकसभा क्षेत्र थे वहीं सभी जगह हार गई बीजेपी। तो यह दिखाया गया कि क्या मोदी मैजिक जो है वह समाप्त हो गया है। इस बात को लेकर के दो लोग जो है निशाने पर आए। एक जो है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, क्या इनके द्वारा जो पॉलिसी मेकिंग का काम किया गया उससे उत्तर प्रदेश की जनता नाराज हुई। दूसरी बात, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी टारगेट पर आए हैं कि इन्हें और अमित शाह जी को लेकर कहा टिकट बंटवारे की जब बात की गई तो बात नहीं सुनी गई, और यह जो है अब प्रश्न उठा रही है आरएसएस और उसके जो हैं सर संचालक जो हैं mohan bhagwat जी। तो आगे मसला अब जो है ये चीजें आगे बढ़ता है। सबसे अहम क्या होता है यूपी में बीजेपी के लिए, वह यह कि अयोध्या, जिसके लिए आनन फानन में आप कह सकते हैं कि मंदिर पूरा निर्माण हुआ भी नहीं, लेकिन फिर भी कहा गया ऐसे विपक्षी पार्टियों के द्वारा कि राजनीतिक लाभ लेने के लिए अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा रखा गया था, जो कि जनवरी के महीना में रखा गया था। अब प्राण प्रतिष्ठा को लेकर के कई तरह का विवाद था, लेकिन पहले मैं एक लाइन में रिजल्ट बता देता हूं कि आपको यदि ये कहा जाए कि राम मंदिर बनाने वाली और राम मंदिर को बनवाने के लिए आगे करने वाली जो संस्था वह आरएसएस और पार्टी जिसने बनवाने के लिए पूरी कोशिश की वह है बीजेपी, और वह बीजेपी वहां मंदिर निर्माण का कार्य भी शुरू करवा दी, प्राण प्रतिष्ठा भी करा दिया, मूर्ति भी वहां स्थापित हो गई रामलला का। लेकिन इसके बावजूद बीजेपी यदि आपको कहा जाए कि अयोध्या से ही चुनाव हार गई तो आप यकीन नहीं करेंगे। लेकिन आज के तारीख में ये सच्चाई है कि बीजेपी अयोध्या से, फैजाबाद से चुनाव हार चुकी है। यह बात जो है बीजेपी को पचने नहीं दे रहा है, मतलब पचाने वाली बात है ही नहीं। आरएसएस इसको लेकर के प्रश्न उठा रही है। अब यहाँ कई तरह के प्रश्न उठे। प्रश्न यह भी उठे कि आरएसएस के तरफ से यह कहा गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, आपको याद होगा प्राण प्रतिष्ठा के दिन यदि आप टीवी से चिपक करके बैठे होंगे, खबर पर आपने नजर रखा था, तो मुख्य पुजारी की भूमिका में जो है, मतलब जो पूजा कर रहे थे वो नरेंद्र मोदी ही थे। आरएसएस की तरफ से ये कहा गया था कि आप पूजा करने नहीं जाइए क्योंकि एक राजनीतिक इवेंट ये नहीं है, यहाँ जो साधु संत हैं उनको ही पूजा करने दीजिए। आपको यदि ध्यान होगा तो विभिन्न शंकराचार्य के द्वार द्वारा भी इस बात का जो है विरोध किया गया था कि प्राइम मिनिस्टर को पूजा नहीं करना चाहिए, उन्हें बस उस समारोह में शामिल होना चाहिए था। आरएसएस की तरफ से भी यही कहा गया, लेकिन नहीं माना गया। इसके अलावा आरएसएस की तरफ से यह कहा गया था कि ऐसे बहुत सारे लोग जो राम मंदिर ना बनने, मतलब राम मंदिर जब तक ना बने तब तक बहुत सारे कसम खाए थे। किसी ने कहा कि मैं चप्पल तब तक नहीं पहुंच पहनूंगा, किसी ने कहा कि मैं तब तक भोजन नहीं करूंगा, और ऐसे ऐसे लोग रहे जो 20-20 22-22 साल से अपने जो शपथ है उसके साथ जीवित थे। तो आरएसएस के तरफ से कहा गया कि आप उन लोगों को प्राण प्रतिष्ठा में आमंत्रित कीजिए, लेकिन बीजेपी ने उन लोगों को प्राण प्रतिष्ठा में आमंत्रित नहीं किया। एक मामला नुपुर शर्मा का भी आया था। नुपुर शर्मा ने हदीस को लेकर के, कुछ इस्लाम को लेकर के बयान दिया था, तो उसमें बीजेपी ने पार्टी से निष्कासित कर दिया था और उस पर कार्रवाई की थी। आरएसएस इस बात को लेकर भी नाराज था कि जो भी बात कही गई थी वह हदीस को लेकर के ही कहा गया था, उस दायरे में रख के कहा गया था, लेकिन इसके बावजूद भी बीजेपी अपनी पार्टी के साथ खड़ी नजर नहीं आई। और ये मैसेज जो है जनता के बीच भी गया कि भाई आप अपने ही कैंडिडेट को, जो कि सही बातें करते हुए नजर आ रही है, जो हदीस में कहा गया उसके अकॉर्डिंग करते हुए नजर आ रही है, आपको कहना था तो आप अपने प्रवक्ता के द्वारा उसका जस्टिफिकेशन दिलाते, लेकिन आपने उस पर कार्रवाई की। तो कार्यकर्ता में मैसेज गया कि ये किसी को भी कभी भी पार्टी से निकाल सकते हैं, ये लोग किसी के भी नहीं हैं। मोदी और शाह पे ये टारगेट गया था। तो इसको लेकर के स्थिति खराब होती गई, आरएसएस से लगातार टकराव होता गया। आरएसएस एक बात और लेकर के कही कि प्राण प्रतिष्ठा में आप उन लोगों को बिल्कुल मत बुलाइए जो लोग राम को मानने के लिए तैयार नहीं थे, या राम को आप कह सकते हैं एक तरह से अपमानित करने का कोशिश कीजिए किया है। खास करके बॉलीवुड के लोगों के जोड़कर कहा गया, कई अभिनेता और अभिनेत्री जो लगातार जो है राम मंदिर और राम से जुड़े हुए बातों को लेकर के निश्चित तौर पे पब्लिक डोमेन में बहुत कुछ ऐसी बातें करते रहे जो कि आपत्तिजनक था। तो आरएसएस ने कहा कि आप ऐसे लोगों को इस प्राण प्रतिष्ठा के समारोह में मत बुलाइए, लेकिन अगर आपने नजर दिया होगा तो पूरी बॉलीवुड आपको नजर आई होगी वहां पर प्राण प्रतिष्ठा में अयोध्या में। इस बात को लेकर के भी खासा दोनों गुटों में विवाद हो गया था। इसके अलावा एक अहम बात अगर मैं बताऊं आपको तो लाल कृष्ण आडवाणी, लाल कृष्ण आडवाणी को प्राण प्रतिष्ठा के समारोह से दूर रखने की कोशिश की गई थी। हालांकि वो बाद में शामिल हुए, लेकिन कोशिश ये था और ये चर्चा में आया, आरएसएस इसको लेकर के भी बहुत नाराज हुई थी। तो अयोध्या अब हार जाए यदि बीजेपी तो निश्चित तौर पर यह होगा कि भाई कुछ न कुछ बहुत बड़ी जो है वह गलती की गई है पार्टी के तरफ से, और पार्टी ने कुछ ऐसी बातें जो पूर्व से पता था फिर भी उस पर ध्यान नहीं दिया है, और निश्चित तौर पर कह सकते हैं घमंड, अहंकार जो mohan bhagwat कहते हुए भी नजर आए वह शामिल हुआ है। यही सब बातें जो है अब समीक्षा की जा रही है और स्थिति अंत तक यह बन गया कि जो नरेंद्र मोदी कभी अपने जीवन में गठबंधन की सरकार नहीं चलाए, चाहे वो मुख्यमंत्री रहते हुए हो, चाहे पिछले दो टर्म में प्राइम मिनिस्टर रहते हुए हो, इस बार उन्हें बैसाखी की सरकार चलानी पड़ रही है, यानी कि अपने घटक दलों पर निर्भर रहना पड़ रहा है। घटक दल भी दो ऐसे हैं जो कि टीडीपी, तेलुगु देशम पार्टी, आंध्र प्रदेश की पार्टी है चंद्रबाबू नायडू की। ये 2018 में जो है बीजेपी छोड़कर, मतलब एनडीए छोड़ करके जा चुके थे, बीजेपी का साथ छोड़ करके लोकसभा चुनाव से ठीक पहले ये शामिल फिर से एनडीए में हुए। नीतीश कुमार जो है बिहार से जदयू के अध्यक्ष हैं और कितनी बार ये एनडीए छोड़ के गए हैं, बीजेपी का साथ छोड़ करके कितनी बार आए हैं। अब राजनीतिक विश्लेषकों ने, राजनीतिक पंडितों ने ये बात गिनना बंद कर दिया है, क्योंकि आगे भी ये संख्या बढ़ सकता है, ऐसा लोग कहते हुए नजर आते हैं। अब इसको लेकर के ये कहा गया है कि आप इन दोनों के साथ अब सरकार बना रहे हैं, सरकार कितनी दूरी तक चलेगी यह कहना जो है असंभव है। और दूसरी बात कि इस बार फिर कैसे फैसले लिए जाएंगे, क्या प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी उतने ही मजबूत रह पाएंगे जितना पिछले पूर्व के दो कार्यकाल में रहते। ये तमाम बातें जो है अब आरएसएस इस पर माथापच्ची कर रही है और ऐसे आरएसएस जो है अब प्रश्न उठाते हुए नजर आ रही है। नागपुर में एक कार्यक्रम था, मोहन भागवत जी उसमें शामिल थे और उन्होंने जमकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कह सकते हैं या बीजेपी को जमकर के बहुत सारी बातें इन्होंने सुनाया। अगर मैं कहूं तो इन्होंने अहंकारी तक कहा और इन्होंने मणिपुर का मुद्दा भी उठाया। मणिपुर आप जानते हैं एक लंबे समय से जो है वह आप कह सकते हैं कि वहां पर शांति की उम्मीद में है। इनका यही कहना था कि मणिपुर लंबे समय से आपके लिए शांति की राह देख रहा है, पिछले एक डेढ़ वर्षों से वहाँ स्थिति बहुत खराब है, लेकिन वहाँ पर यह कोशिश नहीं किया गया है कि मणिपुर को कैसे संतुष्ट किया जाए, वहाँ पर किस तरह से शांति बहाल की बात की जाए। प्राइम मिनिस्टर ये बात कभी करते हुए नजर नहीं आए, ना ही प्रधानमंत्री वहाँ कभी गए विजिट को लेकर के ये बातें इनके द्वारा उठाया गया। इन्होंने अपने भाषण में जो प्रमुख बातों को शामिल किया, शब्दों पर मैं देखूं, जो कि मैं जब आपके लिए ये लेक्चर तैयार कर रहा था तो मैंने इनके स्पीच को सोचा कि पूरा तरह से एक तरह से पोस्टमार्टम किया जाए इनके स्पीच को, कि आखिर इनके स्पीच से क्या हिंट आ रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आने वाले कुछ वर्षों में या कुछ समय में इस पद पर आपको नहीं दिखाई देंगे। इन्होंने कुछ बातें कहा। इन्होंने सबसे पहले सेवक शब्द का इस्तेमाल किया और सेवक और फिर आगे कहा अहंकार। मतलब मैं सेंटेंस में से शब्द निकाल रहा हूं क्योंकि UPSC एस्पिरेंट और समझदार व्यक्ति, जो तार्किक व्यक्ति होगा, वो शब्द की कीमत को समझेगा। तो सेवक और अहंकार कहा, एक तरफ इन्होंने कहा आप सेवक कहते हैं, दूसरी तरफ अहंकार, तो कोई भी सेवक जो है वह अहंकारी नहीं हो सकता है। इन्होंने सदन की लेकर की बात किया कि पार्लियामेंट में जिस तरह से कार्रवाई चल रही है उस पर भी इन्होंने नाराजगी दर्ज कराई और इनका ये कहना रहा कि आप उसे विरोधी मत कहिए, आप उसे प्रतिस्पर्धी कहिए, वह ज्यादा अच्छा है, क्योंकि सदन में जो पक्ष और विपक्ष होता है वो एक ही सिक्के के दो पहलू होते हैं। वह जन के सभी जनप्रतिनिधि होते हैं, जनता की सरोकार से जुड़े हुए मुद्दों पर बहस कर रहे होते हैं, उनका सम्मान किया जाना चाहिए। और मर्यादा शब्द का इन्होंने इस्तेमाल किया कि आपको मर्यादा में रह के काम करना था।
मर्यादा की जब बात की तो चुनावी रैली में किस तरह की शब्दों का और भाषाओं का प्रयोग किया गया था उसका इन्होंने याद दिलाया और कहा गया कि इसमें आरएसएस को भी घसीटा गया जिसकी आवश्यकता नहीं थी। इसमें टेक्नोलॉजी का भी दुरुपयोग किया गया जिसके लेकर के इन्होंने बातें कहा। उन्होंने कहा चुनावी रैली में ऐसी बहुत सारी बातें की गई जिससे समाज में वैमनस्यता फैलता है और समाज में बिखराव आता है, समाज को एक साथ लेकर के चलने की आवश्यकता है। असत्य शब्द का इस्तेमाल किया गया, यानी कि इनका कहना था चुनावी रैली वगैरह में बहुत सारे ऐसे बातें की गई जिसकी जरूरत नहीं थी। सहमति की बातें की गई, यानी कि आपसे वो सारे लोग जो सहमत नहीं हैं, जो अलग विचार रखते हैं, आपको उनके साथ भी सहमति बना करके चलनी पड़ेगी। खास करके पार्लियामेंट का जो सेशन है उसको लेकर के बात किया गया। देखिए गठबंधन की सरकार इस बार है तो कहीं ना कहीं यह जो एक हिंट भी है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के लिए, ये जो सहमति है, ये जो प्रतिस्पर्धा, मर्यादा, सेवक, ये सब सारी चीजें जो है, है। उसके बाद समाज वर्ड का इन्होंने कई बार इस्तेमाल किया। भारत को एक बड़े स्तर पर इन्होंने देखा, चाहे वो हिंदू हो मुस्लिम हो, चूंकि आरएसएस और इनका मानना रहता है कि भारत के जो मुसलमान हैं दरअसल उनके पूर्वज जो है वह पहले हिंदू ही रहे, तो कुल मिलाकर के हम सब एक ही हैं, तो पूरी तरह से भारत की बात जो है उसे आगे बढ़ाइए। उसके बाद जो है इन्होंने चुनौती शब्द का कई बार इस्तेमाल किया, तो जाहिर सी बात सामने लगता है कि गठबंधन के सरकार के समक्ष तो चुनौती है ही और इसके वजह से समाज और भारतीय राजनीति के सम्मुख भी चुनौती होगा और संभव है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के सम्मुख भी ये चुनौती हो जाए। और फिर मणिपुर, मणिपुर की चर्चा मैंने किया ही, बीजेपी फूक फूक कर मणिपुर पर चलती रही पूरे लोकसभा के रैली के और चुनाव के दौरान कहीं भी किसी भी इंटरव्यू में मणिपुर को लेकर के बहुत सहजता बढ़ता गया। और आरएसएस ने तो मणिपुर को लेकर के कई कभी नहीं बोला, लेकिन खुद यहाँ पर mohan bhagwat अगर मणिपुर की चर्चा करते हुए नजर आ रहे हैं और यह कहते नजर आ रहे हैं कि पिछले एक साल से मणिपुर शांति की राह देख रहा है, ये किसकी जिम्मेदारी है, तो जाहिर सी बात समझिए प्रधानमंत्री पर सीधे सीधे उंगली उठाया गया है और नरेंद्र मोदी साहब जो हैं अब यहाँ पर जो है वह टारगेट पर हैं। और इनका जो मुख्य पत्र है ऑर्गेनाइजर, उसकी मैं भी बात करूंगा, उसमें भी कुछ बातें कही गई है और उसमें तो एकदम लिखा गया है चीजें, वो आप देखेंगे। इंद्रेश कुमार आरएसएस के सीनियर लीडर हैं, इन्होंने भी पिछले दिनों एक स्टेटमेंट दिया और इन्होंने कहा कि जो लोग अहंकारी हैं वह भी समझ गए और जो लोग विरोधी हैं वह भी समझ गए और राम ने सबको सही जगह दिखा दिया है, अहंकारी बीजेपी के लिए और राम के विरोधी हो गए इंडिया ब्लॉक वाले। तो इनका यह कहने का था, मतलब इनका भी टारगेट जो है वह प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पर रहा है। अब बात करते हैं आरएसएस की एक मैगजीन है जिसका नाम है ऑर्गेनाइजर, मुखपत्र इसे कहते हैं, जैसे सभी संस्था का होता है इस तरह से इनका एक मुखपत्र है जिसको ऑर्गेनाइजर कहते हैं वह है। और उसमें इन्होंने चर्चा किया है बहुत सारी चीज़ों को लेकर के, गठबंधन की सरकार को लेकर चर्चा किया है, एनालिसिस किया है 2024 के इलेक्शन में क्या कैसे किस तरह से हुआ है, और इन्होंने रियलिटी चेक भी कहा है कि आपको ये चीज़ें समझना होगा कि क्या कैसे हुआ है। इन सब चीजों पर आपको ध्यान देना होगा। इसके अलावा महाराष्ट्र का इन्होंने चर्चा किया है कि इन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में जब सरकार सही सलामत चल रही थी तो यह जरूरी नहीं था कि एनसीपी को तोड़ करके खुद में शामिल किया जाना चाहिए था। जैसे अजित पवार आए थे शरद पवार को छोड़ करके, तो उन्होंने कहा कि हम पहले से बहुमत में थे तो जबरदस्ती का उनके पार्टी को तोड़ना या तोड़ने में कहीं न कहीं मदद करना, या अगर वो टूटा मान लीजिए अपने भी तरफ से, तो फिर उसे शामिल करने की क्या आवश्यकता था। इनका यह भी कहा कि वह एक तरह से गलत मैसेज गया कार्यकर्ता और जनता के बीच में, और उसका नुकसान जो है महाराष्ट्र में बीजेपी को देखने के लिए मिला। उसके बाद जो है यहाँ पर मैंने पहले भी कहा कि सेवक डज नॉट हैव एरोगेंस, ये चीजें जो है इन्होंने मोहन भागवत जी ने अपने स्पीच में इस बात को भी शामिल किया। टेक्नोलॉजी को लेकर भी प्रश्न खड़े किए गए कि आरएसएस को भी इसमें घसीटा किया गया, उसके द्वारा गलत चीजों का इस्तेमाल टेक्नोलॉजी के द्वारा भी ये सब किया गया। ये सारी बातें जो है आप हिंट समझ चुके हैं कि मोहन भागवत वर्सेस नरेंद्र मोदी सीधे सीधे होता हुआ नजर आ रहा है। अब यहां पर चलिए आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं आरएसएस को। जैसे मैंने पहले भी आपको कहा था कि क्या वाकई आरएसएस में इतनी क्षमता है कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनके पद से हटा दे? तो सबसे पहले यह भी तो समझना पड़ेगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाया किसने। तो आरएसएस के महत्व को सबसे पहले समझते हैं। देखिए होता क्या है कि अंग्रेजी सरकार, ब्रिटिश सरकार ने फूट डालो राज करो की नीति के तहत जो है वो हिंदू और मुसलमान को बांटने लग गए। इसके तहत होता क्या है, मुस्लिमों को एकजुट करने के लिए बहुत सारी आप कह सकते हैं संगठन आए। हिंदुओं को एकजुट करने के लिए उस वक्त संगठन का अभाव था, इसीलिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की गई 27 सितंबर 1925 को नागपुर में दशहरा के दिन में। ठीक है, हिंदू एकता को कहीं न कहीं एक आ, मतलब कह सकते हैं कि एक साथ लाने की कोशिश की गई थी। और पहले जो सर संघ संचालक थे उनका नाम था केशव बलराम हेडगेवार। और एक बात यह भी समझिए, जब आरएसएस की स्थापना हुई, आरएसएस अपने स्थापना के बाद कई बार यह संगठन बैन भी हो चुका है। भारत का एक ऐसा संस्था जो आप कह सकते हैं कि कई बार चर्चाओं में रहा है और काफी आप कह सकते हैं कि कंट्रोवर्सी को लेकर के अपने साथ रहा है। यही जो है केशव बलराम है, इन्हीं ये जो पहले सर संचालक ये हुए। ठीक है, आरएसएस की अगर मैं बात करूं तो करोड़ों इसके कार्यकर्ता हैं। आप इसे कह सकते हैं कि देश भर में इनका नेटवर्क फैला हुआ है, इनके शाखा चलते हैं जहां पर व्यायाम वगैरह कराया जाता है। और इनका जो ध्येय होता है वह यह कि देश को आगे लेकर के चलना है। और इसमें आप देखेंगे बहुत सारे जो इसके कार्यकर्ता होते हैं, स्वयंसेवक उन्हें कहा जाता है दरअसल। तो ये स्वयंसेवक जो होते हैं उसमें बहुत सारे ऐसे लोग देखेंगे जो आजीवन विवाह नहीं करते हैं, यानी कि वो अपना पूरा जीवन जो है वह देश के लिए समर्पित कर देते हैं। एक ड्रेस पूरा इनका होता है, आ, ये आ, आप कह सकते हैं पैरेड भी निकालते हैं। और कई जगह जहां पर मान लीजिए बाढ़ आ गया, सूखा आ गया, कहीं हिंसा हो गया है, कहीं एक्सीडेंट हो गया है, तो इनके जो स्वयंसेवक है वहां जाकर के बहुत सारी चीजों को सही भी करने की कोशिश करते हैं।
इस तरह का काम तब भी इन्होंने किया जब नेहरू जी सरकार में हुआ करते थे तब। और एक बात समझिए, नेहरू जी आरएसएस के काम से उस वक्त इतने खुश हुए कि उन्होंने आरएसएस को एक बार इनविटेशन दिया किस चीज़ के लिए पता है आपको? लाल किला के अंदर जो पैरेड होता है उसमें शामिल होने के लिए। आप कहेंगे क्या सच में ये बातें हैं? जी बिल्कुल, आप जा करके गूगल पे इन सब चीज़ों को पढ़िए, चूंकि मैंने कई किताबें इससे संबंधित पढ़ा है पूर्व में ही, तो मुझे इस बात की पूरी जानकारी है, लेकिन मैं अभी उतना डिटेल से आपको नहीं बता पाऊंगा, समय नहीं है। लेकिन आप इस बात को जानिए कि नेहरू जी ने शामिल कराया था और आरएसएस शामिल हुई थी। जिस तरह से इंडियन आर्मी हुआ करती है, मान लीजिए दिल्ली पुलिस होती है, उसी तरह से आरएसएस के जो ये संग, ये जो स्वयंसेवक हैं ये शामिल हुए थे परेड में। इनका अपना ड्रेस वगैरह होता है और ये सब चीज़ें देखिए, ब्लैक कैप होता है, फिर व्हाइट शर्ट होता है, फिर पैंट होता है, ये सब पहन के ये ड्रेस में वो जो परेड में शामिल भी हुए थे। तो इनका पूरा संगठन है और ये जो आप कह सकते हैं बीजेपी के लिए पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में लगातार काम करती रही है। अब चलिए फिर से मैं वहां पर ले चलता हूं कि कैसे आरएसएस कई बार बैन हुआ। तो देश भर में आप ब्रिटिश गवर्नमेंट का स्थिति आप समझ गए, फूट डालो राज करो की नीति, तो हिंदू एकता को एकत्रित करने के लिए आरएसएस यहाँ पर आ गई। उसके बाद क्या होता है, देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हो जाता है, लेकिन दुर्भाग्यवश क्या होता है, गांधी जी की हत्या कर दी जाती है उन्नीस सौ अड़तालीस में। अब उन्नीस सौ अड़तालीस में जब गांधी जी की हत्या होती है तब यहाँ पर क्या होता है, आरएसएस को बैन कर दिया जाता है। आरएसएस को इसीलिए बैन कर दिया जाता है कि जिस व्यक्ति ने गांधी जी की हत्या की थी, नाथूराम गोडसे ने, कहा गया कि वह व्यक्ति पूर्व में आरएसएस से संबंधित रहा था, इसलिए आरएसएस को बैन कर दिया गया। हालांकि उन्नीस सौ उनचास में फिर इससे बैन इस संगठन से हटा लिया गया। लेकिन उस वक्त जो द्वितीय कह सकते हैं संघ के जो संचालक थे गोवलकर साहब, उन्होंने श्यामा प्रसाद मुखर्जी से बातें की। ये ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी से बातें करते हैं और इनसे कहते हैं कि देखिए हमारी एक राजनीतिक जो है वो विंग भी होना चाहिए, पॉलिटिकल विंग होना चाहिए, क्योंकि हम एक समाज सेवी संस्था हैं। लेकिन जब बैन हुआ तो हमारे लिए कोई खड़ा नहीं हुआ, तो एक कहीं ना कहीं हमारा राजनीतिक कह सकते हैं कि दल होना चाहिए, उसके लिए काम किया जाना चाहिए। इसी से प्रेरित होकर के भारतीय जनसंघ की स्थापना की गई। समझ रहे हैं, मामला समझ में आ रहा है? भारतीय जनसंघ की स्थापना जो है 21 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को किया गया था, श्यामा प्रसाद मुखर्जी। इसीलिए बीजेपी के जितने भी आप देखते होंगे एजेंडा, पंडित दीनदयाल उपाध्याय और श्यामा प्रसाद मुखर्जी, ये दो चेहरा आपको जरूर नजर आता होगा। एक दो चेहरा और नजर आएगा, मैं अभी बताऊंगा, आप समझ जाएंगे। तो भारतीय जनसंघ की स्थापना हो गई 1977 में। जानते हैं आपके देश भर में आपातकाल वगैरह लग गया था, इंदिरा गांधी की सरकार थी। उसके बाद क्या है, जनता पार्टी उभर करके सामने आई। आपातकाल के बाद जो चुनाव होता है उस चुनाव में जनता पार्टी को मजबूती देना था, किसी भी तरह से इंदिरा गांधी को सत्ता से बाहर करना था, चूंकि आपातकाल के दौरान उन्होंने सभी विरोधी नेताओं को जेल में ठूस दिया था। जैसे कि मान लीजिए अभी अभी के दौरान समझिए, इंडिया ब्लॉक में बहुत सारे राजनीतिक दल एक साथ आए और उन्होंने कहा कि संविधान के लिए खतरा बन रहे हैं नरेंद्र मोदी, इसलिए नरेंद्र मोदी को किसी भी तरह से सत्ता से बाहर करना है। ये मामला आया था। ठीक ऐसे ही आपातकाल इमरजेंसी के टाइम पे आया था 1977 में। तो 1977 में जो चुनाव होता है तो इधर से कांग्रेस रहती है इंदिरा गांधी की, और दूसरी तरफ जनता पार्टी को रखना था, जैसे भी इंडिया अलायंस था। तो होता क्या है कि जनता पार्टी में जनसंघ का विलय हो जाता है, ठीक है। अब यहां पर एक बात समझ लीजिए कि अब जनसंघ नहीं रही, अब जनता पार्टी में शामिल हो गई। लेकिन समय के साथ क्या होता है कि मतभेद हो जाते हैं, और मतभेद जब होता है तो जनता पार्टी टूट जाती है, कई टुकड़ों में टूटती है, अलग अलग दल उससे बनते हैं। उसी से एक दल का निर्माण होता है 6 अप्रैल 1980 को, और दो व्यक्ति होते हैं, ये दोनों व्यक्ति जो हैं आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, ये लालकृष्ण आडवाणी और दूसरे अटल बिहारी वाजपेयी। इन दोनों व्यक्ति ने भारतीय जनता पार्टी नाम के एक दल की स्थापना कर दी और वहीं से बीजेपी का सफर जो है वह शुरू हो गया। ये जो है जनसंघ पार्टी का चुनाव चिन्ह हुआ करता था। और ये जो दो आपको स्ट्रांग लीडर यहाँ पर नजर आ रहे हैं, आगे चल करके ये दो वो जगह ले चुके हैं, अमित शाह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो ये बातें आपको देखने को मिलेगा। इसलिए मैंने कहा कि बीजेपी के बहुत सारे जो घोषणाएं आपको देखने को मिलेंगे, योजनाएं, उसमें आपको श्यामा प्रसाद मुखर्जी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय और आपको अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री, ये तीन नाम आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलता होगा। तो ये बात आप समझ गए कि संघ की क्या भूमिका रही बीजेपी की। जाहिर सी बात है फिर ये पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन हुआ, यहाँ से इसकी थॉट से ही बीजेपी का जन्म होता है। एक सामाजिक संगठन है, हिंदूवादी संगठन है, निश्चित तौर पर दलगत राजनीति नहीं करती है, ऐसा इनका कहना है। हालांकि इन पर आरोप लगता रहा है कि बीजेपी से इनका ठीक ठाक संबंध रहा है। स्वयंसेवक इनके फैले हुए हैं देश भर में और मार्गदर्शक सुझाव के लिए ये बीजेपी को सुझाव वगैरह देती रहती है। विद्यार्थी परिषद, मैंने कहा एबीपी, वह भी इन्हीं से कहीं न कहीं जुड़ी हुई है, इनके विचारों से जुड़ी हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद भी एक स्वयंसेवक रहे हैं। अब ये आता है प्रश्न, मैंने कहा था कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पद से हटाया जा सकता है? आरएसएस में इतनी शक्ति है तो समझेंगे कि क्या आरएसएस ने ही मोदी का को बनाया है? जी बिल्कुल। ये जो है पहले से भी संघ से जुड़े हुए रहे हैं और इनको काम को देखते हुए दिल्ली ने एक बार भेजा गया था। उसके बाद ये अच्छा प्रदर्शन करते रहे, संघ के लिए बेहतर काम करते रहे। तो गुजरात में मुख्यमंत्री के तौर पर संघ इन्हें आगे बढ़ाती है, फिर ये मुख्यमंत्री वगैरह रहते हैं और कई वर्षों तक रहते हैं वहां पर मुख्यमंत्री, एक दशक से अधिक। उसके बाद क्या होता है, गोवा में एक अधिवेशन होता है।
और गोवा में ये जो अधिवेशन है वह 2012 में होता है, ठीक है। और ये भूमिका तैयार हो रही है इसी अधिवेशन से नरेंद्र मोदी साहब को प्रधानमंत्री पद के लिए लाने के लिए। राजनाथ सिंह उस वक्त जो है एक पॉपुलर और बड़े दिग्गज लीडर होते हैं बीजेपी के, तो राजनाथ सिंह ने इनके नाम को आगे बढ़ाया। आरएसएस के कहने पर आरएसएस चाह रही थी कि अब जो है देश में नरेंद्र मोदी की जरूरत है, गुजरात की राजनीति वो छोड़ दें। तो मुख्यमंत्री ये थे, वहां से बीच में मुख्यमंत्री छोड़ का काम छोड़ के ये दिल्ली की दौरे की तरफ चल पड़े, यानी कि देश की राजनीति करने चल पड़े। तो इन्हें नरेंद्र मोदी साहब को प्रधानमंत्री बनाने में अगर किसी की सबसे बड़ी भूमिका है या एक कहूं कि एक ही संगठन की भूमिका है तो वो आरएसएस की ही है। अब यहाँ पर प्रश्न ये उठता है कि समय के साथ जो है ये मामला बदलता जा रहा है। मणिपुर अभी ये निश्चित तौर पर एक साल ऐसा हो गया और नॉर्थ ईस्ट आप जानते हैं हमारे लिए बेहद संवेदनशील जगह है, ठीक है, क्योंकि वह जगह जो है चीन से कनेक्टेड तो है ही, इसके अलावा बांग्लादेश के वजह से, म्यांमार के वजह से, और चिकन नेक की अगर बात करेंगे तो केवल 26 किलोमीटर का सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो है उसकी चौड़ाई है, तो जाहिर सी बात है वो हमसे निश्चित तौर पर जुड़ा रहे। और वहां पर देखेंगे तो आप सेवन सिस्टर्स है, सात स्टेट और एक छोटा सा भाई उसका सिक्किम भी पड़ता है। तो आरएसएस को लेकर के आपने समझ गया कि आरएसएस जो है नरेंद्र मोदी को बनाई। अब हटाने की समझ लीजिए, आरएसएस की शक्ति मैं बताता हूँ। उन्नीस सौ अंठानवे की मुझे एक घटना याद आ रहा था, मैं कहीं पढ़ रहा था, वाजपेयी जी की सरकार में। वाजपेयी जी के सरकार में अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी ये सब चाह रहे थे कि वित्त मंत्री एक ऐसा व्यक्ति बने, चूंकि उस समय बहुत अस्थिर सरकार चलता था, नब्बे के दशक की बात की गई और उस वक्त वित्तीय क्राइसिस से भी देश गुजरा था, तो जसवंत सिंह को फाइनेंस मिनिस्टर बनाना चाह रहे थे वाजपेयी जी, लेकिन आरएसएस उसमें जो है दखलंदाजी करती है और आरएसएस ने कहा कि नहीं, जसवंत सिंह फाइनेंस मिनिस्टर देश के नहीं बनेंगे, कौन बनेंगे? तो यशवंत सिंह बनेंगे। और यशवंत सिंह जो आरएसएस की पसंद थे, फिर वाजपेयी जी को मजबूर होकर के वित्त मंत्री उन्हें ही बनाना पड़ा। चलिए एक और आपको मैं उदाहरण देता हूं। 2002 में आप सरकार में जब होता है तो आडवाणी जी को डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनाया गया वाजपेयी जी के सरकार में, क्योंकि आडवाणी जी जो है आरएसएस के बेहद करीब रहे थे। उसके बाद एक और चीज बताता हूं, 2012 तो मैंने बताया ही, 2012 में गोवा अधिवेशन में मोदी जी का नाम जो है आरएसएस के द्वारा ही आगे किया गया था प्रधानमंत्री बनने के लिए, उन्हीं के चेहरे पर चुनाव लड़ने के लिए। एक और चीज बताता हूं, उत्तर प्रदेश में 2017 में जब विधानसभा चुनाव हुआ था, विधानसभा चुनाव खत्म हो गया, ये नहीं पता था कि कौन मुख्यमंत्री बनेगा। कई सारे नाम उस वक्त सामने आ रहे थे, केशव प्रसाद मौर्य जो बाद में डिप्टी सीएम बने, उसके बाद मनोज सिन्हा जो अभी जम्मू कश्मीर के एलजी हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, उनका नाम पूर्वांचल से चल रहा था। योगी जी का नाम दूर दूर तक नहीं था। अचानक से आरएसएस की एंट्री होती है और आरएसएस ने कहा कि योगी जी ही मुख्यमंत्री बनेंगे और पूरी जो बीजेपी है वह मजबूर हो गई और योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बने।
2022 में जब दोबारा से फिर विधानसभा चुनाव होता है उत्तर प्रदेश में, तब भी कोशिश की गई थी, ऐसा कहा गया, मीडिया के गलियारों में चर्चा आई कि मोदी और अमित शाह ये चाह रहे हैं कि योगी सीएम ना बने, लेकिन आरएसएस ने पीछे से सपोर्ट दिया और योगी जी सीएम बने उस दौर में भी। तो अब ये देखिए कि कद कितना बड़ा है आरएसएस का बीजेपी में। आरएसएस जो चाह रही वही हो रहा है और जो भी बीजेपी के अध्यक्ष हो रहे हैं वह आरएसएस से बाहर कभी नहीं रहे हैं। जेपी नड्डा साहब यहाँ पर निश्चित तौर पर इस बयानबाजी से फंसते हुए नजर आए और मान के चलिए कि जेपी नड्डा अब बीजेपी के अध्यक्ष नहीं रहने वाले हैं। ठीक है, अब बीजेपी के अध्यक्ष बदल जाएगा और आप कुछ ही दिनों में देखेंगे कि दूसरे बीजेपी के नए अध्यक्ष बनने वाले हैं और वह आरएसएस के कोर मेंबर होने वाले हैं, आरएसएस के दिग्गज कोई लीडर होने वाले हैं जो बीजेपी से संबंध भी रखते होंगे। इतनी बातें आप समझ के चलिए। चलिए एक बात और समझने की कोशिश करते हैं कि क्यों अब इतने ज्यादा कयास लगाए जा रहे हैं कि प्रधानमंत्री हटने वाले हैं। नितिन गडकरी की चर्चा करते हैं। नितिन गडकरी आप जानते हैं परिवहन मंत्री हैं, काफी शानदार काम इन्होंने किया है और नितिन गडकरी परिवहन मंत्री हैं, सिर्फ इतना इन भर इनका परिचय नहीं है। नितिन गडकरी एक कद्दावर नेता बीजेपी के तो हैं ही, आरएसएस के बेहद करीब माने जाते हैं। यह कहा गया कि अगर 2014 में भी ये चला था कि अगर उस वक्त गठबंधन की सरकार बनने की स्थिति आती है तो नितिन गडकरी ही प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं। तो इस बार भी जब आपको अगर ध्यान दिए होंगे तो 2024 इलेक्शन से पहले भी कई बार नितिन गडकरी का नाम चलता रहा और यह भी देखा गया कि नितिन गडकरी कई बार जो है नरेंद्र मोदी से नाराज भी रहे उनके कामकाज को लेकर के। ऐसे लीडर हैं जो जिनकी छवि विकास पुरुष के है, सभी दल में इनकी पहचान है, मधुर भाषी हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं, मीठा बोलते हैं, सबको खुश करके चलते हैं और खूब बढ़िया काम ये करते हैं। इस वजह से कहा जाता है कि मोदी और अमित शाह की जोड़ी जो है वह इनको कई बार पसंद करते हुए नहीं भी नजर आती है और आरएसएस के बहुत करीब हैं। लोकसभा की ये जो 18वीं लोकसभा का जो हो गया शपथ वगैरह हो गया, उसके बाद जो एनडीए की मीटिंग वगैरह था उसमें, तो उसमें जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की एंट्री होती है, यूट्यूब पर अगर जाकर के आप देखेंगे तो आप समझ पाएंगे, तो सभी लीडर खड़े हो जाते हैं, ताली बजाने लगते हैं, लेकिन नितिन गडकरी पर कैमरा फोकस था, क्या वो कहते हैं ना कैमरामैन फोकस, आईपीएल वाला सो, तो ये जो कैमरामैन भी ताक में था और नितिन गडकरी पर कैमरा जब डाला, ये अपने सीट पर चुपचाप बाहों को मोड़े हुए बैठे थे, ना ही इन्होंने ताली बजाई ना ये खड़े हुए थे। चेहरे का भाव भंगिना भंगिमा भी बहुत खुश होने वाला नहीं था। हालांकि इनके मंत्रालय को कंटिन्यू किया गया है, चूंकि इनको छूना अभी मोदी और अमित शाह के लिए ठीक नहीं जान पड़ता है, तो इनसे दूरी ही बनाई गई है, चूंकि संघ के कद्दावर लीडर हैं। अमित शाह, अमित शाह को लेकर के निश्चित तौर पर कहा जाता है कि आरएसएस और खुद mohan bhagwat बहुत नाराज चल रहे हैं, चूंकि इनसे ये कहा गया था कि भाई अब जो है पार्टी में आप बाहरी लोगों को मत लाइए, दूसरे दल के लोगों को मत शामिल कीजिए, चूंकि पार्टी की छवि उससे खराब हो रही है और वो लोग जो बाहर से आ रहे हैं निश्चित तौर पर कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और अन्य पार्टी से हैं, वो बीजेपी के रहे नहीं हैं, बीजेपी के विचारधारा से नहीं चले हैं। बीजेपी की विचारधारा मतलब आरएसएस की विचारधारा, मतलब हिंदुत्ववादी विचारधारा, तो वो उसको आगे नहीं बढ़ा पाएंगे। लेकिन विभिन्न जगह पार्टी को तोड़ने और अपनी सरकार बनाने के लिए अमित शाह पर यह आरोप लगता रहा कि ये दूसरे दल के लोगों को अपने यहाँ जगह देते रहे। भैया आप दूसरे दल को, दल के लोगों को अपने यहाँ जगह देंगे तो जाहिर सी बात है टिकट की तो कम से कम मांग करेगा। उत्तर प्रदेश में यही देखा गया और कहा गया कि बाईस ऐसा टिकट बांटा गया जिसको लेकर के आरएसएस की सहमति नहीं थी कि ये बाईस टिकट नहीं जाना चाहिए था उन दलों को, बल्कि ये बाईस टिकट जो है अपने लोगों को दिया जाना चाहिए था। और यही परिणाम रहा कि पार्टी केवल तैंतीस सीटों तक सिमट गई। तो अमित शाह से खासा नाराजगी इनकी चल रही है। इसके अलावा ये तस्वीर आपको ध्यान है, ये तस्वीर किसने साझा किया था? अपने एक्स प्लेटफॉर्म पर योगी आदित्यनाथ साझा करते हुए नजर आए। ऐसा माना गया कि योगी जी को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद से हटाने की जो है वह योजना चल रही है। अमित शाह और नरेंद्र मोदी ऐसा सोच रहे हैं। अब समझिए यहाँ पर योगी को मुख्यमंत्री कौन बनाया था? आरएसएस। यहाँ पर ये बात समझिए कि नरेंद्र मोदी और अमित शाह ये नहीं चाह रहे थे कि योगी को मुख्यमंत्री बनाया जाए। ऐसे बहुत सारे मीडिया में ये खबर है, आपने इन सब चीजों को पढ़ा होगा। हाल ही में एक किताब पब्लिश हुआ है, मैं किताब का नाम भूल रहा हूँ लेकिन मैंने उसको पढ़ा है, उस बुक को लगभग दस पंद्रह दिन पहले आई, आई है बुक ये। तो उसमें एक दे, उसमें देखिएगा कि क्या है कि उत्तर प्रदेश के सभी मुख्यमंत्री जो अभी तक के रहे हैं सभी के बारे में विस्तार से बहुत सारी बातें बताई गई है। उसमें योगी आदित्यनाथ के विषय में भी चर्चा किया गया है और उसमें यह कहा गया है कि इनको हटाने की पूरी तरह से एक तरह से समझ सकते हैं कि स्क्रिप्ट तैयार हो गया था, लेकिन उसी दौरान जो है इनका आरएसएस के लीडर से मिलना होता है, मोहन भागवत जी से मिलना होता है, फिर आगे चीजें और थोड़ी सी सुधर जाता है। नरेंद्र मोदी साहब फिर लखनऊ जाते हैं, गेस्ट हाउस में रहते हैं, वहां पर योगी जी से इनकी फिर मुलाकात होती है और कहा गया उस मुलाकात के बाद योगी आदित्यनाथ इस तरह की तस्वीर शेयर करते हुए सोशल मीडिया पर नजर आए और एक कविता भी लिखा था, मुझे अभी याद नहीं है। और देखिए ये जो कंधे पे हाथ रखा हुआ, ये एक फोटो इन्होंने इधर से दिया था, एक फोटो ये दिया था। तो इससे ये हिंट गया था कि दो हज़ार बाईस का जो विधानसभा चुनाव उत्तर प्रदेश का होने वाला है वो भी योगी आदित्यनाथ के ही नेतृत्व में होने वाला है और मोदी जी का समर्थन इनको है। अब ये कहा गया कि आरएसएस के वजह से ही यहाँ पर जो है बैकफुट पर जाते हुए नजर आए यहाँ पर नरेंद्र मोदी और अमित शाह। तो योगी को योगी वहां पर पसंद बनते हैं। और इस बार आपको ध्यान होगा तो अरविंद केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट ने अंतरिम जमानत दिया था लोकसभा चुनाव में प्रचार प्रसार के लिए, ठीक है। जैसे ही वो आए तो उन्होंने दो बात कहा कि नरेंद्र मोदी जो है अगले दो तीन साल में प्रधानमंत्री पद से हट जाएंगे और फिर उन्होंने एक बात कहा कि कुछ ही महीनों में आगे चल करके योगी आदित्यनाथ को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद से हटाया जा सकता है। ये बातें समझिए आपने, लिंक जोड़ करके समझिए कि किस तरह से कहाँ का तार जुट रहा है। उसके बाद यह भी कहा गया कि देवेंद्र फडणवीस जो महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम हैं, लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र में बीजेपी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई, तो उन्होंने अपने इस्तीफे की पेशकश कर दी। तो यह भी कहा गया कि यह चाल है बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व यानी कि मोदी जी के तरफ यह इशारा दिया गया कि यह योगी पर दबाव डालने की चाल है कि वहां पर फडणवीस यदि अपना इस्तीफा दे रहे हैं, अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए, तो उत्तर प्रदेश में आपने भी अच्छा प्रदर्शन करके नहीं दिया है, केवल तैंतीस सीट जीते हैं अस्सी में से, तो आप भी इस्तीफा दे दीजिए, इस्तीफे की पेशकश कीजिए, मुख्यमंत्री पद छोड़ दीजिए। तो ये बातें कही गई। हालांकि योगी कहाँ छोड़ने वाले हैं पद, ये पहले भी नहीं छोड़े थे, अड़ गए थे और ये एक ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो अपनी रफ्तार में चल रहे हैं। नहीं तो आप देखेंगे हरियाणा से खट्टर को हटा दिया गया, मध्य प्रदेश से वहां पर जो है शिवराज सिंह चौहान को हटाया गया, राजस्थान में फिर वसुंधरा राजे नहीं बनती हैं। तो इस तरह से कई जगह जो है पुराने लीडर को बदला गया जो शीर्ष नेतृत्व है उसके द्वारा, लेकिन योगी अपनी धाक जमाए हुए उत्तर प्रदेश में नजर आते हैं। तो यहाँ पर योगी के साथ जो है इनकी कह सकते हैं बॉन्डिंग शीर्ष नेतृत्व की बीजेपी की सही नहीं जा रही है, ये भी एक गड़बड़ी है। और मोहन भागवत जी का योगी के साथ जो है कुछ रिश्ता अच्छा चल रहा है, पहले से ही अच्छा चल रहा है। ये भी फायर ब्रांड लीडर हैं, हिंदुत्ववादी चेहरे हैं। और एक चीज और बता दूं तो मोहन भागवत, जब हम आज चर्चा कर रहे हैं, आप मेरा लेक्चर सुनेंगे तो मोहन भागवत जो है गोरखपुर पहुंचे हैं और गोरखपुर जाकर के वहां योगी आदित्यनाथ से मुलाकात करने वाले हैं। मजे की बात है कि ये जब गोरखपुर पहुंचे हैं, योगी आदित्यनाथ दो तीन दिन से लखनऊ दिल्ली कर रहे थे, इधर के दौरा पे थे, लेकिन जैसे ही ये गोरखपुर पहुंचते हैं ये सारा काम छोड़ करके गोरखपुर की तरफ चल देते हैं। अब यह है कि इनकी मुलाकात जो है, इस मुलाकात के क्या मायने हो सकते हैं। जानकारों का तो यहाँ तक कहना है कि आने वाले जो प्रधानमंत्री हो सकते हैं वह योगी आदित्यनाथ हो सकते हैं। आरएसएस इनमें अपना फ्यूचर देख रही है और उत्तर प्रदेश और आरएसएस के भी जो स्वयंसेवक हैं उनमें भी यह कहीं न कहीं सहमति बनती हुई नजर आ रही है कि योगी वो चेहरा है जिसे अब आगे किया जा सकता है, जिस तरह से दो हज़ार बारह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा आगे किया गया था। तो यहाँ पर अब ये चीज समझिए, एज फैक्टर भी है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है तकरीबन पचहत्तर साल के होने जा रहे हैं, तिहत्तर के होंगे, अगले दो साल में हो जाएंगे पचहत्तर। तो पचहत्तर के बाद बीजेपी में एक तरह से अनकहा यह नियम है कि वह रिटायरमेंट की एज हो जाती है, चूंकि जब ये लाल कृष्ण आडवाणी थे उन्हें पचहत्तर वर्ष कह करके ही और मुरली मनोहर जोशी को भी पचहत्तर वर्ष का कह करके मार्गदर्शन मंडल में भेज दिया था। भेजने वाले मोदी जी और अमित शाह ही थे। तो यहाँ पर भी अब ये नियम यहीं पर लागू होता है, मोदी जी पर भी। आरएसएस इसकी शायद तैयारी शुरू कर दिया है। योगी आदित्यनाथ जो है अभी पचास पचपन साल के हैं, तो अगले पंद्रह बीस साल तक आराम से पार्टी को आगे ले जा सकते हैं बीजेपी को। और बीजेपी का जो सोच होना चाहिए आरएसएस के अकॉर्डिंग, हिंदूवादी चेहरा और देश के हिसाब से योगी उसमें पूरी तरह से फिट बैठते हुए नजर आ रहे हैं। ये सारे कयास जो लगाए जा रहे हैं, ये सारी बातें जो कही जा रही है, इतने तथ्य इस बात को साबित करने के लिए पर्याप्त होता जा रहा है कि आने वाले समय में भारतीय राजनीति में कुछ बड़ा घटनाक्रम घटने वाला है, क्योंकि गठबंधन की सरकार कितनी दिन तक चलेगी ये कहा नहीं जा सकता है। क्योंकि आपको मैं केसी त्यागी का एक बयान सुनाना चाहूंगा। केसी त्यागी कौन है?
जदयू के स्पोक पर्सन हैं, दिग्गज नेता हैं, महासचिव हैं दरअसल, स्पोक पर्सन भी नहीं। और उन्होंने जब सरकार बना भी नहीं था, शपथ ग्रहण हुआ भी नहीं था, उन्होंने कहा कि सरकार को हम यूसीसी पर तो समर्थन देंगे, वन नेशन वन इलेक्शन पर समर्थन देंगे, लेकिन ये जो अग्निपथ अग्निवीर वाला स्कीम है इसमें समीक्षा की आवश्यकता है और समीक्षा अगर नहीं होता है, सुधार नहीं होता है तो नीतीश चाचा चले। इसमें सरकार जो है डवाडोल होते हुए नजर आएगी। तो सरकार कितने देर चलेगी यह कहना बहुत मुश्किल होता जा रहा है। मंत्री परिषद में जिस तरह से घटक दलों को मंत्री पद दिया गया है, वो कहा जा रहा है कि टीडीपी और जदयू दोनों ही इससे नाराज चल रहे हैं कि मन मुताबिक पद उन्हें नहीं मिला है। आप देखेंगे बिग फोर बिग फाइव, यानी कि आप होम मिनिस्ट्री ले लीजिए, डिफेंस मिनिस्ट्री लीजिए, फाइनेंस लीजिए, एक्सटर्नल अफेयर्स लीजिए, इस सब में कोई भी तब्दीली नहीं किया गया है, वही पोर्टफोलियो सेम रखा गया है जो कि सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में हुआ करता था। तो इन सभी बातों को लेकर के कयास लगा जा रहे हैं कि गठबंधन की सरकार है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी बहुत कमजोर नजर आ रहे हैं, उधर आरएसएस नजर जो है उससे दुखी नजर आ रही है, उत्तर प्रदेश जो है वह हारे हैं, अयोध्या हार गए हैं, प्रधानमंत्री खुद मात्र डेढ़ लाख वोटों से जीते हैं, नितिन गडकरी जो बीजेपी और आरएसएस के बीच एक कड़ी माने जाते हैं वह नाराज हैं, योगी को हटाए जाने की कवायद की बात की गई उत्तर प्रदेश से, और यहाँ पर यह समझ लीजिए कि योगी फेवरेट हैं मोहन भागवत और आरएसएस के, और योगी की मुलाकात हाल ही में आजकल में हो रही है गोरखपुर में आरएसएस के सरसंघचालक मोहन भागवत जी से। अब इस मीटिंग में क्या निकल करके सामने आता है इस पर सबका नजर रहेगा और नजर बनाए रखिए अगले कुछ समय तक देश की राजनीति किधर जाने वाली है, क्योंकि अगर देश की राजनीति अस्थिर होती है तो इसका जो प्रभाव है वह समाज पर पड़ेगा, राजनीति पर पड़ेगा, नीति निर्माण पर पड़ेगा, साथ ही देश की अर्थव्यवस्था और अंतर्राष्ट्रीय संबंध पर भी पड़ेगा। तो ये तमाम चीजें आपको ध्यान में रखना है। और ये भी बता दूं कि 2025 में आरएसएस का 100 साल पूरा होने वाला है, यानी कि अभी 99 इयर्स की आरएसएस हो गई है। तो 100वें साल पे क्या आरएसएस कुछ बड़ी घोषणा करने वाली है, क्या पीछे से उसकी तैयारी चल रही है, ये सब जो है कयास लगाए जा रहे हैं। चलिए इस टॉपिक पर एक प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारतीय जनसंघ के संस्थापक हैं, मैंने चर्चा किया था, अगर गौर से आप सुनेंगे, मोहन भागवत, लालकृष्ण आडवाणी, अटल बिहारी वाजपेयी और श्यामा प्रसाद मुखर्जी। इस चार में से कोई एक नाम ही सही होगा, जो नाम भी सही लगे आपको उसका चयन करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिए। आप क्या सोचते हैं, क्या आरएसएस वाकई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पद से हटा देना चाहती है? क्या योगी आदित्यनाथ को अगर प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है तो वह एक योग्य चेहरा इस चीज के लिए होंगे? और क्या आप सोचते हैं अगर प्रधानमंत्री को हटाया जाता है तो आपका क्या मानना है, क्या वाकई प्रधानमंत्री को हटा देना चाहिए या फिर वे पद पर बने रहे? इन तमाम मुद्दों पर आप क्या सोचते हैं, अपने विचार दो मिनट लगेगा कमेंट बॉक्स में मुझसे साझा जरूर कीजिए। फिर मुलाकात होगी, अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.